Adjustment number two करते हैं हम किस पे sir? Adjustment number two outstanding. No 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 no, outstanding, outstanding को हम एक और नाम से जाते हैं अनपेड, इसको एक और नाम से जाना जाता है एरियर, इसको एक और नाम से जाना जाता है पेबल, इसको एक और नाम से जाना जाता है ड्यू, इसको एक और नाम से जाना जाता है नॉट पेड, इसको एक और नाम से जाना जाता है एक्रूड। ठीक है, तो इतने सारे नाम मैंने पता है क्या लिख दिया, कई बार क्वेश्चन में आ जाता है तो आपको समझ में आना चाहिए कि सर इतने सारे नाम है तो मतलब आउटस्टैंडिंग की बात चल रहा है। सबसे फेमस नाम होता है कौन सा? आउटस्टैंडिंग, जो हम ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं। ठीक है सर, ये भी आपको दो जगह देखने को मिल सकता है, या तो दे सकता है एग्जामिनर adjustment के अंदर या फिर दे सकता है आपको ट्रायल बैलेंस के अंदर। हम दो ही तो चीजें कर रहे हैं यहाँ पे, या तो गिवन हो सकता है adjustment में या गिवन हो सकता है ट्रायल बैलेंस में। अगर सर ये गिवन हुआ हमें ट्रायल बैलेंस में तो ट्रायल बैलेंस की कितनी एंट्री करेंगे? अगर गिवन हुआ ट्रायल बैलेंस में, गिवन इन ट्रायल बैलेंस, अगर गिवन हुआ ट्रायल बैलेंस में तो एंट्री कहां कितनी करेंगे बताओ? एक ही होनी चाहिए। तो सर आउटस्टैंडिंग का नेचर देखा जाए तो लाइबिलिटी होता है, तो हमें लिखना है लाइबिलिटी साइड, लाइबिलिटी गलत हो गया, लाइबिलिटी साइड। ठीक है, अगर आपका गिवन हुआ सर कहां, सर गिवन हुआ adjustment में, मैंने पीछे adjustment शब्द का इस्तेमाल किया ना, हाँ ठीक है। अगर गिवन हुआ आपका adjustment में तो सर adjustment में जैसे ही दे दिया तो कितनी जगह ले जाओगे सर? दो जगह जाएगी। Adjustment में हुआ तो दो जगह जाएंगे सर। दो जगह कहां जाना है सर? एक जाएंगे हम प्रॉफिट एंड लॉस या फिर ट्रेडिंग।
मतलब सब समझा नहीं? प्रॉफिट एंड लॉस या ट्रेडिंग। आउटस्टैंडिंग की बात कर रहे हैं ना, तो ये सारा का सारा आउटस्टैंडिंग पता है किस पे डिपेंड की बात कर रहा हूं मैं, ये खर्चे की बात कर रहा हूं। आउटस्टैंडिंग इनकम भी हो सकता है सर, मैं किसकी बात कर रहा हूं यहां पे, खर्चे की बात कर रहा हूं। तो आउटस्टैंडिंग खर्चे की बात करूं तो खर्चा कहां हो सकता है, या तो ट्रेडिंग में हो सकता है या पी एंड एल, ट्रीटमेंट दोनों सेम रहेगा, इसलिए मैंने लिखा प्रॉफिट एंड लॉस या फिर ट्रेडिंग में। क्या होगा सर प्रॉफिट या लॉस या ट्रेडिंग के अंदर? बहुत बेसिक सी चीज है, इसको हम ऐड कर देंगे, ऐड कर देंगे इन एक्सपेंस। जैसे सर अगर हुआ आउटस्टैंडिंग वेजेस तो हम कहां ऐड करेंगे, ट्रेडिंग में जाएंगे और उस ट्रेडिंग के अंदर क्या करेंगे, ऐड कर देंगे वेजेस के अंदर। अगर हुआ आउटस्टैंडिंग सैलरी तो कहां जाएंगे, पी एंड एल में जाके ऐड करेंगे, तो दोनों जगह जा सकता है, वो ऐड हो जाएगा। तो आपका क्या होगा, ऐड इन एक्सपेंस हो जाएगा, और ये कहीं भी जा सकता है, add in expense related to account, यानी सर ट्रेडिंग से रिलेटेड है तो ट्रेडिंग में, पीएल से रिलेटेड है तो पीएल में। सर अगर बात करें अब दूसरा कहां जाएगा सर, बैलेंस शीट में। सर बैलेंस शीट में कहां लेके जाओगे इसे, बैलेंस शीट में लेके जाएंगे इसे किस साइड बताइए, Liability side, liability side. Balance sheet में कहां जाएगा, लायबिलिटी साइड। अगर मान लो मैं एग्जांपल भी ले लेता हूं, एग्जांपल सोचो हमारा पहले से रेंट गिवन है चार हजार रुपए, ठीक है, और आउटस्टैंडिंग रेंट दे दिया मान लेते हैं हजार रुपए, तो ये हजार रुपए तो दोनों ये कहां पे चला जाएगा सर, पी एंड एल में, और पी एंड एल में क्या आ गया हमारा टोटल पांच हजार। अब कहां चले जाएगा बैलेंस शीट के, तो लाइबिलिटी में पांच हजार लेके जाएंगे, चार हजार लेके जाएंगे या एक हजार लेके जाएंगे? तो सर यहां पे कितना लेके जाएंगे हम, एक हजार लेके जाएंगे। इस बात को आप समझिएगा, कोई डाउट क्लियर है यहां तक? तो ये यहां पे हो सकता है, लेकिन अब कुछ चीजें और भी ध्यान रखना है। जरूरी नहीं है कि आपका गिवन हो ट्रायल बैलेंस में तो हमारा ये दे रखा है और एक एडजस्टमेंट, चलिए ठीक है, एक और एडजस्टमेंट होता है हिडन एडजस्टमेंट, मैं उसके लिए सेपरेट ही एक कॉन्सेप्ट लेके आ जाऊंगा। कई बार बैलेंस शीट ट्रायल बैलेंस के अंदर होते हुए भी वो एडजस्टमेंट का पार्ट बन जाता है, जिसको मैं हिडन एडजस्टमेंट बोल रहा हूं, तो वो मैं अलग से ले लूंगा, ठीक है। चलिए सर एडजस्टमेंट नंबर टू में कोई डाउट? थ्री पे आ जाते हैं।
मैं इस पे स्टार भी लगा देता हूं सर, इसका एक पार्ट पेंडिंग है अभी, आउटस्टैंडिंग का एक पार्ट पेंडिंग है। ये आउटस्टैंडिंग का पार्ट ए मान लो, बी हम कभी करेंगे हिडन एडजस्टमेंट में।